Good morning dear students. Last time हमने किया था क्लासिफिकेशन ऑफ पेस्टिसाइड्स, तो पेस्टिसाइड्स का आज हम नेक्स्ट लेक्चर करेंगे, ठीक है। उससे पहले जो है वो मैं कोई क्वेश्चन रीड करके जो है वो यहीं से बता देता हूँ। देखो, आपको क्वेश्चन पूछा है इसने, what are pesticides, जो क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट है, what are pesticide, discuss their beneficial and adverse effects on the human beings and environment, ठीक है। ये आपको आठ नंबर का क्वेश्चन जो है वो पूछा गया हुआ है, अभी पूछा है एग्जाम में इसी साल दो हज़ार बीस में। तो इसी क्वेश्चन को जो है वो हम आज करेंगे और आपके सिलेबस में जो है वो आपका जो है वो टॉपिक भी यही है, ठीक है, beneficial and adverse effect on the human beings and environment, ठीक है। तो इसी को मैंने क्वेश्चन की फॉर्म में यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, discuss the beneficial and adverse same effect on the human being and environment, ठीक है। आठ से दस नंबर का आपको क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो देखो क्या है, आपको Pesticide की मैंने क्लासिफिकेशन पूरी करवा दी, डेफिनेशन करवा दी, पेस्ट क्या होते हैं, ठीक है, एल डी फिफ्टी वैल्यू क्या होती है, ठीक है, वो सारा आपने एक बार रिवाइज कर लेना है, ठीक है। तो अब देखो, अब जो पेस्टिसाइड्स हम यूज़ करते हैं उनके एक पॉजिटिव इफेक्ट भी हैं और नेगेटिव इफेक्ट भी हैं, ठीक है। तो जो पॉजिटिव इफेक्ट है उसके साथ साथ आपको नेगेटिव इफेक्ट भी मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके जो है वो बेनिफिट्स जो है वो देख लेते हैं, ठीक है, कि इसके एडवांटेजेस क्या हैं, ठीक है। तो इन एडवांटेज को मैंने पॉइंट वाइज लिखा हुआ है। तो सबसे पहले आप हेडिंग बना लें कि बेनिफिट ऑफ द पेस्टिसाइड्स, ठीक है, या आपके जो है वो पॉजिटिव इसके जो है वो क्या इफेक्ट रहेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला इफेक्ट आता है इंप्रूविंग प्रोडक्टिविटी, ठीक है। तो ये इसका क्या मतलब हो गया, ठीक है। प्रोडक्टिविटी बेसिकली जो है वो आपके पास होती है output divided by input ratio, किसी भी सब्सटेंस की, किसी भी प्रोडक्ट की, ठीक है। तो आपको जो है वो यहाँ पे आ, क्या एक्सप्लेन करना है, आपको यहाँ पे ये बताना है कि फार्मर्स ने Pesticide का यूज किया, ठीक है, तो उनकी जो क्रॉप्स है उसका जो अमाउंट है वो आपके पास क्या हो गया, वो काफ़ी डबल हो गया, ठीक है, जैसे वो विदाउट Pesticide से जो थे वो ग्रो करते थे, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली जो प्रोडक्ट्स होगा या जो प्रोडक्टिविटी होगी हमारे क्रॉप्स की वो बढ़ेगी, ठीक है। अब होता क्या था, देखो बेसिकली पहले होता क्या था हमारे पास कि कुछ आपके हमारे पास जो है वो आ, उस टाइम जो थे वो पुराने टाइम में हमारे पास पेस्टिसाइड्स अवेलेबल नहीं होते थे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रोडक्टिविटी जो होती थी वो क्रॉप की, it is severely reduced by the factors like disease, ठीक है, या कोई डिसीज हो जाती थी plants में तो क्रॉप्स जो थी वो डैमेज हो जाती थी, तो प्रोडक्टिविटी बहुत कम आती थी, ठीक है। या कोई अनवांटेड जो है वो वीड्स वहाँ पे ग्रो करती थी, या कोई इंसेक्ट्स थे जो कि पेस्ट की फॉर्म में प्रेजेंट होते थे वो उसको डैमेज कर देते थे, ठीक है। तो ओवरऑल प्रोडक्टिविटी क्या हो जाती थी, रिड्यूस हो जाती थी। लेकिन जैसे ही हम पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करने लगे तो ये सारे फैक्टर्स एलिमिनेट हो गए, ठीक है। अनवांटेड वीड्स को भी खत्म किया, इंसेक्ट जो पेस्ट थे उनको भी जो है वो हमने खत्म किया, ठीक है। या कोई डिसीज होती थी plants को वो भी हमने डिस्ट्रॉय की by the use of pesticide. तो हमने क्या किया वहाँ पे प्रोडक्टिविटी को क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, ठीक है।
तो ये जो है वो आपने इसमें जो है वो एक्सप्लेन करना है बेसिकली, ठीक है। मैं इसमें हेडिंग होंगे, मैं आपको समझाता जाऊंगा, बाकी जो है वो ये आप लाइंस जो है वो ऐसे कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज कर दिया, ठीक है। तो आपके पास जो है वो फार्मर्स को इससे क्या फ़ायदा हुआ, देखो अब जैसे मान लो वहाँ पे कोई अनवांटेड वीड्स वगैरह जो है वो उग रही हैं, ठीक है, या कोई डिसीज प्लांट है, तो उसको, उसको जो है वो निकालने के लिए जो है वो आपको पता है कि फार्मर्स ने जो है वो लेबर्स जो है वो रखी होती है, ठीक है। तो वो सारा जो है वो फार्मर के लिए जो है वो एक तरीके से जो प्रॉफिट हो गया, ठीक है। तो इसी में मैंने लिख दिया and farmers are able to increase the profit and cut down the labour cost, ठीक है, by the use of pesticides, ठीक है। तो सेकंड जो मेरे पास फैक्टर आता है एडवांटेज का वो है reducing water borne and insect transmitted disease, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, देखो पहले समझ लो। तो ये बोल रहा है कि हमारे पास जो है वो नेचर में ऐसे बहुत सारे पैथोजेंस होते हैं, पैथोजेंस होते हैं जिससे हमें बीमारियां होती हैं, ठीक है। पैथोजेंस कुछ भी हो सकते हैं, वो बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, वायरस भी हो सकते हैं, ठीक है, वो आपके पास जो है वो फंगस भी हो सकती है। बहुत सारे हमारे पास ऐसे माइक्रोब्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं जो डिसीज कॉजिंग होते हैं, उन्हीं को मैंने पैथोजेंस बोला। तो बहुत सारे पैथोजेंस ऐसे होते हैं जो ट्रांसमिट होते हैं थ्रू इंसेक्ट्स, ठीक है, इनटू the human beings, ठीक है। अब ये जो इंसेक्ट्स जिनके द्वारा जो है ये पैथोजन हमारी बॉडी तक पहुंचते हैं, हम इन्हीं को जो है वो क्या बोल देते हैं, वेक्टर्स बोल देते हैं। इन्हीं को हम क्या बोल देते हैं, वेक्टर्स बोल देते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल है हमारे पास मलेरिया, ठीक है। तो मलेरिया आपको पता है it is caused by the parasite Plasmodium, ठीक है। अब ये ध्यान रखना, बच्चे कंफ्यूज करते हैं, प्लाज्मोडियम ना तो बैक्टीरिया है ना ही वायरस है, ठीक है, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। ये बायोलॉजी वाले बच्चों को ज़्यादा पता होगा, उन्होंने काफ़ी डिटेल में पढ़ा हुआ है इसका लाइफ साइकिल, लेकिन आपको इतना याद रखना है कि malaria is caused by the Plasmodium. अब ये जो प्लाज्मोडियम जो पैरासाइट होता है, पैरासाइट होता है जो फीड करते हैं, ठीक है, किसी, किसी डिपेंड होते हैं वो, ठीक है, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर जो डिपेंड होते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। तो जो प्लाज्मोडियम होता है ये आपका जो है वो ट्रांसमिट होगा ह्यूमंस तक by, by with the help of vectors, ठीक है। तो वो जो वेक्टर्स होंगे जो इसको कैरी करते हैं वो मॉस्किटो होते हैं, ये आपको पता है, ठीक है। सिमिलरली आपको पता है डेंगू फीवर है, ये भी जो है वो एक वायरस की वजह से होता है, ठीक है, और इसको भी ट्रांसमिट कौन करते हैं, मॉस्किटो ही इसको ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है। आजकल आपको पता है ये भी बड़ी फैमिली टर्म है स्क्रब टाइफस, ठीक है। स्क्रब टाइफस जो होता है it is also caused by the bacteria, और ये बैक्टीरिया की जो स्पीसीज होती है ये होती है ओरेंशिया, ठीक है। कौन सी स्पीसीज होती है ये, ओरेंशिया। फिर आपके पास chikungunya, yellow fever, Zika virus, इन सबको जो है वो मॉस्किटो ट्रांसमिटेड ये डिसीज होती हैं और इनको मॉस्किटो ही क्या करता है, इनको कैरी करता है और यही इसका वेक्टर होता है, ठीक है। तो देखो कितनी सारी ये डिसीज हैं, स्क्रब टाइफस होगी, chikungunya, yellow fever, Zika virus, ठीक है, और इवन आपके पास जो डेंगू फीवर या मलेरिया होगी, ये सारी ही इतनी थ्रेटन जो है वो डिसीज हैं, ठीक है, कि इससे जो है वो बहुत आ, सारी जो है वो आपके पास जो है वो डेथ रेट जो है वो इससे काफ़ी जो है वो ज़्यादा जो है वो कई बार जो है वो किसी लाइफ टाइम स्पेन में जो वो हो जाता है, ठीक है। तो अब Pesticide के यूज से देखो, Pesticide के Pesticide में हम इसको क्यों डिस्कस कर रहे हैं, अब ये बोल रहा है कि हमने ये जो वेक्टर जो होते हैं, वेक्टर होते हैं जो इनको ट्रांसमिट करते हैं ह्यूमन तक, ठीक है, हमने इन्हीं वेक्टर्स को किल कर दिया। These vectors are killed by the use of pesticide, ठीक है, इन कंट्रोलिंग द डिसीज, ठीक है। हम इन मॉस्किटो को ही किल कर देंगे ताकि जो है वो हमारे पास जो है वो इन डिसीज को पहुंचाया ना जा सके, ठीक है। लेकिन ऐसा जो है वो हंड्रेड परसेंट कर पाना संभव नहीं है, क्योंकि इतना ज़्यादा जो है वो आपको पता है कि Pesticide का हम हर जगह यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो आपको मैं एक छोटा सा जो है इसमें डाटा देता हूँ। जैसे देखिए, since 1945 by the use of pesticide we have prevented the death of 7 million people, ठीक है, बाय किलिंग द पेस्ट। अब तक 1945 से लेके अब तक हमने लगभग जो है वो 7 मिलियन पीपल्स की जो लोगों की जो है वो जान बचाई है by the use of pesticides, ठीक है, इन सारी डिसीज से। नहीं तो उससे पहले जो था देखो मलेरिया से जो है वो बहुत सारी डेथ जो थी वो हो रही थी, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, नाइनटीन फोर्टीन में बहुत सारी से डेथ हो रही थी। उस टाइम तक ये डायग्नोज ही नहीं होती थी कि क्या बीमारी है, ठीक है। लेकिन फिर जैसे जैसे ये Pesticide आए, ठीक है, डीडीटी आया, what ever आपके पास आए, वो आगे हम डिस्कस करेंगे। तो इनके यूज से जो है वो हमारे पास जो है वो हमने रिड्यूस कर दिया। किसको रिड्यूस कर दिया? जो हमारा हेडिंग था in reducing the water borne diseases, and हमने जो है वो इंसेक्ट ट्रांसमिटेड डिसीज को क्या कर दिया, बहुत ज़्यादा कम कर दिया। एलिमिनेट नहीं कर पाए हैं अभी तक, लेकिन उनको कम कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड पॉइंट हमारा आता है इसमें एडवांटेज में, हेल्प इन स्टोरेज, ठीक है। आपको पता है कि हम बहुत सारी क्रॉप्स को जो है वो, अ, कट कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद जो है वो हम उन क्रॉप्स को जो है वो स्टोर करते हैं आफ्टर कटिंग, ठीक है। तो लार्ज स्केल पे जो है वो हम उनको स्टोर्स में जो है वो रख देते हैं, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अब पेस्ट जो है वो खेतों में ही अटैक करेंगे, ठीक है। पेस्ट जो होते हैं वो आपके जहाँ पे आपने स्टोर्ड ग्रेन रखा हुआ है, स्टोर्ड जो है वो अपने क्रॉप्स रखी हुई हैं, वहाँ पर भी पेस्ट जो है वो अटैक कर देते हैं, ठीक है। तो फिर हमें क्या करना पड़ता है, हमें जो, जो हमारे स्टोर होते हैं जहाँ पे हमने ग्रेन्स को रखा हुआ है, क्रॉप्स को रखा हुआ है, वहाँ पे भी जो है वो हम इसका क्या करेंगे, स्प्रे करेंगे, ठीक है, और उसको जो है वो शेल्फ लाइफ को बढ़ाएंगे, ठीक है, उसके लाइफ स्पैन को बढ़ाएंगे। तो मैंने यही लिखा है, most of the crops after, after cutting is stored in the large stores and they are still, they are still susceptible by the attack of pest like insects, rodents और मोल्ड्स, ठीक है। तो Pesticide आर स्प्रेड, ठीक है, at the stored grains crops to keep them fresh, disease free and consumable, ठीक है। तो ये ही मैंने जो है उसमें एक्सप्लेन करना है, ठीक है, ताकि हमारी क्रॉप्स और फ्रूट्स की क्या बढ़ जाए, शेल्फ लाइफ बढ़ जाए और वो फ्रेश रहे और डिसीज फ्री रहे, ठीक है। तो ये बड़े पॉइंट्स आप इसमें डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। फोर्थ पॉइंट है कि pesticide can also be applied against bees, wasps और आंट्स, ठीक है। बीज, मधुमक्खियां वगैरह हो गई हमारे पास, ठीक है, उनके अगेंस्ट भी हम इनको अप्लाई कर सकते हैं, जिनके काटने से जो है बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शंस जो हैं वो हो जाते हैं, ठीक है। तो उनके अगेंस्ट भी Pesticide का जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। तो फोर्थ पॉइंट आया ही। फिफ्थ पॉइंट है आपके पास conservation of environment, ठीक है।
तो environment को कैसे कंजर्व किया जा सकता है? देखो, ये मैंने फर्स्ट पॉइंट में डिस्कस किया था कि आपके पास जो है वो फार्मर्स जो है वो प्रोडक्टिविटी जो है वो इंक्रीज कर रहे हैं कि एक स्मॉल छोटी सी लैंड में जो है वो बहुत सारी जो है वो उसमें क्रॉप्स हो जा रही हैं। तो अब फार्मर्स को जो है वो ज़्यादा जंगल की तरफ नहीं भागना पड़ रहा है कि भाई हम डिफॉरेस्टेशन करें, लैंड साइज इंक्रीज करें। तो डिफॉरेस्टेशन क्या हो गई, रिड्यूस हो गई, ठीक है। तो it helps in the conservation of also in natural sources, ठीक है। हमारे नेचुरल सोर्सेज जो है वो कंजर्व हो गए ऑटोमेटिकली, ठीक है। अगर डिफॉरेस्टेशन नहीं होगी तो सॉइल इरोजन भी नहीं होगा। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं वो हमारे environment के लिए क्या हैं, बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, क्योंकि इनके ऊपर ही जो है वो बहुत सारे लाइफ साइकिल जो है वो डिपेंड करते हैं। जैसे water साइकिल हो गया, ठीक है, कार्बन साइकिल हो गया, बहुत सारे जो है वो इसी से डिफॉरेस्टेशन, सॉइल इरोजन वगैरह से, ठीक है। तो ये पॉइंट्स जो है वो इसमें आ जाएंगे। तो इसी में मैंने एक और बात जो है वो मैंने ऐड कर दिया कि pesticide also kill the unwanted weeds, ठीक है। वो अनवांटेड वीड्स को भी जो है वो किल कर देती है, ठीक है। अगर वो वीड्स को किल नहीं किया जाता है तो वो सॉइल को डेफिशिएंट बना देगी न्यूट्रिएंट्स में, वो किसी और अदर प्लांट्स को भी ग्रो नहीं करने देती वीड्स, ठीक है। तो ये भी जो है वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो उसमें फैक्टर है, ठीक है। सिक्स्थ पॉइंट मैंने इसमें लिखा है कि हम हर्बिसाइड का भी इस्तेमाल करते हैं। हर्बिसाइड होते हैं जो स्पेसिफिकली हर्ब्स के ऊपर एक्ट करेंगे। Herbicides are also use to clear the roads, ठीक है, road side weeds, to clear algae and plants in the ponds, ठीक है। पॉन्ड्स के ऊपर आपको पता है वो फ्लोट करती है एल्गी, उसको क्लियर करने के लिए भी हम हर्बिसाइड का इस्तेमाल करते हैं, so that the normal activities like swimming भी उस, उसमें की जा सके पॉन्ड्स में, ठीक है, फिशिंग वगैरह एटसेट्रा भी की जा सके, ठीक है। और वो इक्वेटिक सिस्टम के लिए भी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जैसे ही वो एल्गी पॉन्ड्स के ऊपर आ जाती है तो सनलाइट को वो क्या करती है, इंटरफेयर करती है, सनलाइट को पहुंचने नहीं देती, जो कि जरूरी होती है मेराइन लाइफ के लिए, ठीक है। जो पानी के नीचे जो इकोसिस्टम होता है, पानी के नीचे जो स्पीसीज होती हैं उनके लिए वो बहुत जरूरी होती है सनलाइट, ठीक है। तो ये हर्बिसाइड्स का भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। उसके बाद मैंने इसमें लिखा है कि uncontrolled pest such as termites, ठीक है, जो दीमक होती है उसको बोलते हैं टर्माइट्स, टर्माइट्स एंड मोल्ड, ठीक है, can damage the structures like furniture, ठीक है, houses, so we can control such pest by the use of pesticides, ठीक है। आपको पता है कि दीमकें हो गई, ठीक है, दीमक होगी आपके पास, फिर आपके पास जो है वो मोल्ड्स होगी, फंगस हो गई, ये फर्नीचर को क्या कर देती हैं, डैमेज कर देती हैं, तो ठीक है। तो ये अनकंट्रोल्ड से पेस्ट है जिसका पता नहीं होता कि ये कहाँ जो है वो आपके पास जो है प्रेजेंट है, तो इनको भी हम कंट्रोल कर सकते हैं with the help of pesticide, ठीक है। उसके बाद आता है आपके पास नेक्स्ट advantage आता है आपका एट्थ नंबर पे, transforming, transforming developing countries into the food producer, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, अब ये बोल रहा है कि जैसे जैसे आपके पास जो है वो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी ऑफ क्रॉप्स की बढ़ेगी, तो क्या होगा, फार्मर्स जो हैं वो डिफरेंट वैरायटीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ जो हैं वो क्रॉप्स की या आपके पास जो वो सीड्स की, ठीक है, या आपके पास पल्सेस हैं वो उनकी ग्रो करेंगे। अब जितने ज़्यादा अमाउंट से वो ग्रो करेंगे और जितनी अच्छी क्वालिटी से ग्रो करेंगे उतना ही ज़्यादा जो है वो ट्रांसपोर्ट भी कर रही हैं कंट्रीज़, ठीक है। तो अगर वो ट्रांसपोर्ट कर रही हैं तो आपको पता है कि अगर वो एक्सपोर्ट जो है वो करेंगी दूसरी कंट्रीज़ को, तो नेचुरली उससे हमारे कंट्री का जीडीपी भी क्या करेगा, ग्रो करेगा, ठीक है। तो यही पॉइंट है हमारा ट्रांसफॉर्मिंग, वो ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है developing countries into the food producer, वो लार्जर फूड प्रोड्यूसर जो है वो बनती जा रही हैं, ठीक है। तो यही Pesticide का जो है ये एडवांटेजेस हैं। तो ये आप जो है वो पॉइंट वाइज इनको ऐसे ही एक्सप्लेन करना। तो अब इसके बाद आते हैं आपके पास Adverse effect. Adverse effect होते हैं आपके पास कि आपके पास जो है वो इसके क्या साइड इफेक्ट्स हैं या इसके क्या हार्मफुल इफेक्ट्स जो है वो रहेंगे, ठीक है। तो इन्हीं को जो है वो हम वन बाय वन जो है वो एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो अब जो है वो स्टार्टिंग में मैंने ये ऐसे ही लिखा हुआ है, अभी मैं पॉइंट्स इसके डिस्कस करूंगा कि आपको जो है, लेकिन इससे पहले मैंने एक इंट्रोडक्शन से ऐसे लिखी हुई है। ये बोलते हैं कि 65% of pesticides are used in the agricultural field and rest are used in non agriculture activities. तो अब ये बोलते हैं कि जो टोटल Pesticide हम यूज़ कर रहे हैं उसका सिर्फ 65% हम एग्रीकल्चर लैंड में करते हैं इस्तेमाल, और रेस्ट जो है वो नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में होता है, ठीक है। अब नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में ये भी आ गया कि जैसे मान लो हम Pesticide का इस्तेमाल कहीं जो है वो ऐसी जगह कर रहे हैं जहाँ पे हमें लग रहा है कि यहाँ पे, यहाँ पे जो water स्टोर है, ठीक है, इसकी वजह से जो है वो यहाँ पे डेंगू हो रहा है, ठीक है, या किसी कोई जो है वो वहाँ पे जो है वो हार्मफुल बैक्टीरिया वायरसेस प्रेजेंट है, तो वो वहाँ पे हम उसका इस्तेमाल करें तो वो नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटी आ गई, ठीक है। उसके बाद जो है वो हमें पता है कि हमें जो है वो क्रॉप प्रोडक्शन करनी है, ज़्यादा इसका जो है वो अमाउंट जो है इंक्रीज करना है, तो हम Pesticide के ऊपर डिपेंडेंट हैं, ठीक है। लेकिन इसी पे जो है वो मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि हमारे पास एक, अ, पुराने टाइम की जो थी वो मैंने कहीं लाइन पढ़ी है कि एक रेचल कार्सन करके जो है वो रेचल कार्सन है, C A R S O N, एक लेडी थी, ये अमेरिकन मेराइन बायोलॉजिस्ट थी, ठीक है। इसने अपनी एक बुक लिखी थी, बड़ी अच्छी बुक थी, साइलेंट स्प्रिंग, ठीक है। इसमें इसने ना वार्न किया था सोसाइटी को और बहुत सारी गवर्नमेंट्स को इसने वार्न किया था about the, uh, misuse of pesticides, ठीक है। तो ये एक environment कंजर्वेशन में प्रोग्राम में जो था इसने बहुत सारे जो है वो प्रोग्राम जो भी किए थे और इसी के ऊपर इसने बुक लिखी। तो इसने जो है वो, अ, थ्रेटन किया सबको कि भाई आप जो है वो Pesticide का मिसयूज़ जो है वो मत करें, ठीक है। अगर इसका आप मिसयूज़ करोगे तो फिर आप इसका, इसका जो है वो भुगतान करने के लिए भी तैयार रहें, ठीक है। तो उसने बड़े अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली, अनफॉर्चुनेटली ये बुक जो थी वो हमने, मैंने इसमें कहीं ईयर मेंशन नहीं किया था, ये शायद मेरे ख्याल से 1945 के राउंड अबाउट या 1950 के राउंड अबाउट की बात है, ठीक है। लेकिन उस टाइम के बाद भी हमारे पास unfortunately the use of Pesticide has increased significantly. हम Pesticide को इंक्रीज, Pesticide के इस्तेमाल को इंक्रीज करते ही जा रहे हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मैंने ऐसे ही आउटलाइन से बनाई हुई है कि इसका नेगेटिव इफेक्ट जो है वो हम कैसे एक्सप्लेन करें। तो ये मेन पॉइंट है आपके नेगेटिव इफेक्ट के। सबसे पहले आपको करना है हेल्थ हैजार्ड, ठीक है, ये क्वेश्चन में भी पूछा गया था। तो सबसे पहले आपको हेल्थ हैजार्ड का के बारे में बताना है कि हेल्थ को क्या नुकसान है।
दूसरे नंबर पे इफेक्ट ऑन environment, environment को जो है वो क्या नुकसान होगा, ठीक है। ये दो आगे, सबसे पहले क्या करेंगे हेल्थ, दूसरे पे करेंगे हम environment को क्या नुकसान होगा, इंपैक्ट ऑन environment. फिर आएगी हमारे पास बारी सरफेस वाटर कंटेमिनेशन की, इसके साथ साथ ही अपने ग्राउंड वाटर कंटेमिनेशन करना है। सरफेस वाटर होता है जो रनिंग वाटर होता है सरफेस के ऊपर, ठीक है। ग्राउंड वाटर होता है जो बिल्कुल ही आपका भूमिगत जल होता है, ठीक है, जैसे हेडपंप वगैरह से या ट्यूबवेल से हम ग्राउंड वाटर को निकालते हैं। फिर आता है soil contamination, effect on plants and effect of animals, ठीक है। तो क्या क्या थे सात पॉइंट्स देखो, सबसे पहले आ गया हमारे पास ह्यूमन हेल्थ हैजार्ड, फिर आ गया इंपैक्ट ऑन environment, फिर हमने बात की, फिर हमने बात की बात की वाटर की, तो सबसे पहले सरफेस वाटर ले लिया, फिर ग्राउंड वाटर ले लिया, फिर हमने सॉइल कंटेमिनेशन ले ली और लास्ट में प्लांट और एनिमल पे देख लिया इफेक्ट, ठीक है, effect of plant and effect of animals. तो आपने इसको ऐसे ही याद करना, इसको वन बाई वन जो है वो हम एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। तो हेल्थ हैजार्ड में देखो हम क्या एक्सप्लेन करेंगे, इसमें जो है वो हमें हैजार्ड का मतलब होता है डेंजर, ठीक है, जो जो आ, हमारे पास जो है वो जिससे जिससे जिसकी वजह से जो है वो हमारी हेल्थ पे इफेक्ट पड़े, नेगेटिव इफेक्ट पड़े, ठीक है। तो अब इसमें देखो मैंने ये लिखा हुआ है, pesticide exposure can cause short term health effect such as headache, nausea, skin and eye irritation, ठीक है। ये इससे हो सकते हैं, मैं आपको पढ़ के बताऊंगा, जहां मुझे लगेगा कि इसको एक्सप्लेन करना है वो मैं आपको कर दूंगा, ठीक है। It can cause chronic effects like cancer, ठीक है, non Hodgkin lymphoma and leukaemia showed positive association with the pesticide exposure. In non Hodgkin lymphoma जो होता है आपके पास, ये लिम्फेटिक सिस्टम का कैंसर है, ये साइंटिफिक टर्म है। ल्यूकीमिया जो है वो ब्लड कैंसर है, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर जो है वो बड़े हैं आज आजकल की डेट में, अब तक जो है बहुत सारे ये फैक्टर बढ़ते जा रहे हैं, क्यों? ड्यू टू Pesticide एक्सपोजर, ठीक है। हमारा लाइफस्टाइल पूरा चेंज हो गया है, हम डिपेंडेंट हैं, ठीक है, हम डिपेंडेंट हैं बहुत सारे फूड प्रोडक्ट्स के ऊपर, ठीक है, या बहुत सारे हमारे पास ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जहाँ पे हम इन हार्मफुल केमिकल की वजह से हमें पता भी नहीं होता, लेकिन हम इनका जो है वो कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। तो वैसे ही ये प्रोपोर्शनल है, ये डिसीज भी क्या कर रही हैं, बढ़ रही हैं, ठीक है। It also affect the nervous system, ये हमारे नर्वस सिस्टम ब्रेन को भी इफेक्ट करते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं for the disease like Parkinson disease, ठीक है। ये पार्किंसन डिसीज भी एक हमारे पास जो है वो इम्बैलेंस है, हमारे न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है ये। Pesticide can also mimic the body hormones, ये बॉडी हार्मोन्स को जो वो कॉपी करते हैं, जैसे हार्मोन एक्ट करता है वैसे Pesticide भी एक्ट करने लग जाते हैं बॉडी में, and cause serious nervous disorder, ये पहले भी एक्सप्लेन किया हमने। पेस्टिसाइड्स जो होते हैं they are causing allergic reactions, ठीक है, leading to the asthma. Pesticide can also has severe effect toward the reproductive system पे भी ये इफेक्ट करते हैं। In in many peoples pesticide cause acute and delayed health effect, कई लोगों में जो है वो बिल्कुल लास्ट में इसके सिम्टम नजर आते हैं, ठीक है।
जो एक्सपोज रहते हैं थ्रू आउट their life, ठीक है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा हाई रिस्क ग्रुप होता है वो है आपके पास जो स्प्रेयर होते हैं, जो लोडर होते हैं या एग्रीकल्चर फार्मर होते हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा हाई रिस्क ग्रुप में है पेस्टिसाइड्स के, ठीक है, क्योंकि हम Pesticide का यूज़ तो कर रहे हैं लेकिन हमने उनको ये नहीं बताया कि इसका यूज़ करना कैसे है, ठीक है, इसको, इससे जो है वो हमें कैसे बचाव करना है, ठीक है। तो वो बहुत सारे फैक्टर्स हैं, ठीक है, हमारे पास जो है वो अभी तक ऐसी कोई गाइडलाइंस हम इनको जो है समझाते नहीं हैं, ठीक है। तो ये सारी लिमिटेशंस हैं थोड़ी सी, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ ने एक हमें डाटा भी दिया था कि world wide death and disease जो हो रही है ड्यू टू Pesticide पॉइजनिंग, उनका नंबर है एक मिलियन था पर ईयर ninety nine, 1999 के अकॉर्डिंग, ठीक है, 1999 के अकॉर्डिंग जो डेथ हो रही थी वो वन मिलियन के करीब, और आजकल दो, 2017 और 2019 तक जो है वो मोर देन टेन मिलियन लोग जो हैं वो Pesticide की वजह से जो है उनको डिसीज़ हो रही है और उनकी डेथ भी हो रही है, ठीक है। तो ये बहुत ही सैड जो है वो हमारे पास जो है वो डाटा है, ठीक है। लेकिन ये ट्रूथ है, हमें इसको समझना होगा कि Pesticide का इस्तेमाल कितना करना है और कैसे करना है और किन Pesticide का इस्तेमाल करना है, ठीक है। उसके बाद जो है वो हमारे पास आता है इम्पैक्ट ऑन environment, ठीक है। अब environment ये हमारा फर्स्ट था, हेल्थ के ऊपर हमारे क्या इफेक्ट पड़ते हैं वो हमने वही पॉइंट जो थे वो डिस्कस किए। उसके बाद आता है impact on environment, impact on environment. Environment में देखो, अब मैं इस, इसको पहले पढ़ देता हूँ। About 98% of the sprayed Pesticide जो होते हैं, ठीक है, and 95% ऑफ द हर्बिसाइड्स होते हैं reaches a destination other than the target species. हो क्या रहा है कि जैसे मान लो हम किसी एरिया में Pesticide का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम 98% से लेकर 95% तक वो Pesticide उस एरिया में ना रहकर किसी दूसरे एरिया में पहुंच जा रहे हैं, ठीक है, किसी नॉन टारगेटेड जगह पे पहुंच जा रहे हैं, ठीक है। हम टारगेट तो कर रहे हैं लेकिन उसमें से जो मैक्सिमम अमाउंट है देखो 98% वो कहाँ पहुंच जा रहा है, किसी और जगह पे पहुंच जा रहा है, ठीक है। कैसे पहुंच रहा है, by travel through air, soil के थ्रू, water के थ्रू जो है वो किसी और एरिया में पहुंच जा रहा है। तो ये environment के लिए बहुत डेंजरस जो है वो साबित हो रहा है, ठीक है। The use of pesticides result in the decrease of biodiversity. Biodiversity क्या हो रही है हमारी, इंक्रीज, हमारी जो है सॉरी डिक्रीज हो रही है। कैसे डिक्रीज बायोडाइवर्सिटी होती है, जो हमारा फ्लोरा और फोना होता है, plants और animals हैं, ठीक है। Example, pesticide has killed the insect, moth etcetera, insects को किल कर दिया, ठीक है। अब उससे क्या हो रहा था, they are the pollinator agents होते थे, वो पॉलिनेशन में हेल्प करते थे एक प्लांट से दूसरे प्लांट पे, तो पॉलिनेशन ही नहीं होगी तो कोई फ्रूट ही नहीं होगा, फ्रूट नहीं होगा तो वेजिटेशन नहीं होगी, तो उस एरिया में जो है बायोडाइवर्सिटी में क्या हो गया, लॉस हो जाता है, ठीक है। तो यही मैंने इसमें लिखा हुआ है कि, अ, Pesticide जो है they are also act as pollutant, वो मेजर पोल्यूशन का भी एक मेजर कारण है, ठीक है। तो ये environment का हमने इतना सा इसमें लिखा, ठीक है। और एक और पॉइंट मैंने इन-, इसमें environment में ऐड कर दिया, ये आपकी मॉडर्न की बुक में नहीं था, अ, ग्लोबल डिस्टिलेशन। इसका मतलब क्या होता है, इसको जरा समझना। ग्लोबल का मतलब होता है एक पूरे ग्लोब की हम जैसे बात करें, अब ये बोलते हैं कि एक प्रोसेस होता है, इसमें Pesticide जो होते हैं they are transported from warmer area to the colder area, ठीक है, warmer area to the colder area by the natural means like air flow, ठीक है। अब हो क्या रहा था, जैसे मान लो कोई Pesticide है, उस Pesticide जो है को हम यूज़ कर रहे हैं किसी वार्मर एरिया में, ठीक है, जहाँ पे जो है वो काफ़ी टेम्परेचर ज़्यादा है, तो वो क्या होता है कि वो इवेपोरेट हो जाता है और हवा के थ्रू किसी ऐसे रीजन में पहुँच जाएगा जहाँ पे टेम्परेचर क्या है, कम है, ठीक है। टेम्परेचर कम मीन्स जैसे मान लो पोल्स पे जो है वो पहुँच गया या किसी माउंटेन टॉप पे पहुँच गया, ठीक है, by travelling thousand of kilometre. तो हो क्या, हो, होगा क्या उससे, जैसे वो लो टेम्परेचर एरिया में पहुँच जाएगा, वहाँ पे जो है वो ये वेपर क्या कर जाएँगे, कंडेंस कर जाएँगे, कंडेंस कर जाएँगे, तो फिर वो रेन के थ्रू, स्नो के थ्रू या water के through they come back into the soil, river and ground water और सरफेस water, वो दोबारा एंटर कर जाएँगे फूड चेन में, ठीक है। तो ये भी जो है वो इसकी वजह से भी जो है वो environment में क्या हो रहे हैं, हमारे पास जो है वो काफ़ी नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो मिल, देखने को मिल रहा है, ठीक है। अच्छा, एक और बात है कि पेस्ट, Pesticide जैसे जैसे हम यूज़ करते जा रहे हैं तो जो पेस्ट होते हैं, पेस्ट होते हैं जो हार्म कॉज करते हैं, ठीक है, तो जो पेस्ट होते हैं वो क्या डेवलप कर ले रहे हैं, Pesticide रेजिस्टेंस। उन पे कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ रहा है, जो हम कंसंट्रेशन यूज़ कर रहे थे ना स्प्रे की, उससे कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है। तो फार्मर्स क्या कर रहे हैं कि फार्मर्स क्या कर रहे हैं कि डोज को इंक्रीज कर दिया उन्होंने, हाई डोज को क्या, उन्होंने डोज क्या कर दी, हाई कर दी। तो डोज इंक्रीज करने से क्या हो गया आपके पास, पहले ही इतना ज़्यादा जो था वो इनसे पोल्यूशन हो रहा था, इतना ज़्यादा हार्मफुल इफेक्ट हो रहा था, तो डोज हाई करने से तो और ज़्यादा जो है वो हमारे पास जो है वो इसका नेगेटिव इफेक्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो है पॉइंट्स आप इसको लिख सकते हो, ठीक है। थर्ड आता है हमारे पास surface water contamination. Surface water होता है जो रनिंग water होता है। अब सरफेस water कंटेमिनेशन कैसे हो जाती है, अब आपको पता है कि जैसे मान लो आपके पास जो है वो कोई बारिश हो गई, ठीक है, तो आपने जो है वो स्प्रे किया हुआ है, ठीक है, आपने plants पे स्प्रे किया हुआ है या आपने animals पे भी स्प्रे किया हुआ है Pesticide का, animals पे भी हम स्प्रे करते हैं Pesticide का, ताकि उसमें जो है वो लाइसिस या माइट्स वगैरह या और भी उसमें जो है वो आपके पास जो है वो इंसेक्ट होते हैं जो उनको तंग करते हैं animals को, तो हम Pesticide का थोड़ा इस्तेमाल कर देते हैं उस पर भी। तो क्या होता है कि वो बारिश में, ठीक है, बाय रेन water वो उन प्लांट और animals से जो है वो सरफेस water तक पहुँच जाते हैं, ठीक है, तो सरफेस water की कंटेमिनेशन हो जाएगी by the use of Pesticide, ठीक है। अच्छा, कई बार हम डायरेक्ट soil में Pesticide का इस्तेमाल करते हैं तब भी सरफेस water कंटेमिनेट हो जाता है, ठीक है, या कई बार एक्सीडेंटली हमारे पास जो है वो ये स्पिल्ड हो जाता है, स्पिल्ड मतलब एक्सीडेंटली जो है वो टूट गया, एक्सीडेंटली जो है वो आप Pesticide आपसे गिर गया, ठीक है, तब भी जो है वो सरफेस water में जो है वो हम उसको पहुंचा देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद हमारे पास आता है ग्राउंड water कंटेमिनेशन, ठीक है। तो ग्राउंड water कंटेमिनेशन में जो है वो आप क्या लिखोगे, ग्राउंड water होता है इसका लेवल बहुत जो है वो नीचे होगा, ठीक है, भूमिगत जल, ठीक है। तो ग्राउंड water जो हमारे पास पॉल्यूशन है ये बड़ी ज़्यादा वर्ल्ड वाइड मेजर प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। मैं आपको इसमें मैंने एक लाइन ऐड की है, एक सर्वे हुआ था इंडिया में, तो उसमें हमें ये पाया गया कि 58% ऑफ ड्रिंकिंग water, water जो था, 58% of drinking water sample drawn from the head pump and wells जो कुएँ से लिए गए थे in Bhopal were contaminated with organochlorine pesticide excessively, ठीक है, वो एक्सेसिवली पॉइजन थे भाई, ठीक है। 58% हमारे सैंपल ड्रिंकिंग water के they are poisoned with organochlorine. Organochlorine जो होते हैं वो डीडीटी वगैरह, गैमीजेन, बीएचसी, ये सारे ऑर्गेनोक्लोरीन होते हैं, बड़े डेंजरस पेस्टिसाइड्स होते हैं, ये टूटते ही नहीं है, ठीक है, ये बायोडिग्रेड होते ही नहीं है, ठीक है। तो ये इनकी मेजर लिमिटेशन है और वो कंटेमिनेशन ग्राउंड water तक पहुँच गए, ठीक है। और ग्राउंड water एक बार पॉल्यूट हो जाता है इन ऐसे टॉक्सिक केमिकल से, तो इसको क्लियर करने में जो है वो बहुत सारे साल लगते हैं, मैनी ईयर्स, ठीक है, hundred of years they take, ठीक है, तो जो है वो प्योरीफाई, ठीक है। तो ये जो है वो बड़ा इसमें मेजर रोल है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारे पास सॉइल कंटेमिनेशन। सॉइल की भी कंटेमिनेशन जो है वो हो जाती है, ठीक है। कैसे होती है देखो, pesticide enter into the soil by spray, हम स्प्रे करते हैं प्लांट्स पे, फॉलिएज ट्रीटमेंट करते हैं। फॉलिएज ट्रीटमेंट मतलब जो ऑर्नामेंटल प्लांट होते हैं, ठीक है, हम उनके ऊपर जैसे स्प्रे करते हैं तो वो हमारे पास जो है वो उन प्लांट से जो है वो सॉइल तक जो है वो कंटेमिनेशन पहुँच जाती है, ठीक है। वॉश ऑफ फ्रॉम फॉलिएज, ठीक है, उनका पानी से उनके उनसे जो है जब हम उनकी गार्डनिंग करते हैं, उनको पानी देते हैं, तब भी वो सॉइल तक जो है Pesticide पहुँच जाते हैं, ठीक है। हम या सीड्स को ट्रीट करते हैं सॉइल में तो तब भी जो है वो Pesticide पहुँच जाते हैं, ठीक है। या हम निमेटोड्स होते हैं, ठीक है, निमेटोड्स को डायरेक्टली जो है वो किल किया जाता है by spraying in the soil, तब भी जो है वो, अ, Pesticide जो है वो सॉइल में पहुँच जाते हैं, ठीक है। तो इस वजह से जो है वो सॉइल में कंटेमिनेशन होती है। लेकिन होगा क्या इससे अल्टीमेटली, तो जैसे जो सॉइल में जो हमारे फ्रेंडली बैक्टीरिया होते हैं, जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं सॉइल्स में, ये उसको भी किल कर देता है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जैसे मान लो कोई कार्बन साइकिल होता है, जैसे मान लो कोई लीफ ही गिरा किसी प्लांट से, अब वो लीफ को, लीफ को जो माइक्रोब्स होते हैं सॉइल में वो उसको इस तरीके से ख़त्म करते हैं ताकि जितने भी उसमें घटक प्रेजेंट होते हैं जैसे कार्बन, नाइट्रोजन, फास्फोरस, वो दोबारा वो सॉइल में ही क्या कर देता है, उसको वापस भेज देते हैं उन न्यूट्रिएंट्स को। अब वहाँ पे वो बैक्टीरिया नहीं होंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही नहीं होंगे सॉइल में, तो फिर वो जो सॉइल्स होगी वो डेफिशिएंट हो जाएगी किसमें, न्यूट्रिएंट्स में, ठीक है। तो ये जो है वो सॉइल कंटेमिनेशन का ही हमारा इसमें पार्ट है, तो ये आपने इसमें एक्सप्लेन करना है, ठीक है। उसके बाद जो है वो आपके पास आता है सिक्स नंबर पे इफेक्ट ऑन प्लांट्स, ठीक है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमारे पास एक फैमिली होती है लेग्यूम प्लांट्स करके, ठीक है। लेग्यूम प्लांट्स जो हैं वो हमारे पास जैसे चने के हमारे पास जो है वो, अ, प्लांट्स होते हैं, ठीक है, ग्रो करते हैं, आपने देखे भी होंगे मटर या चने के, उनको लेग्यूम प्लांट्स बोलते हैं। ये फिक्स करते हैं एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को into the soil by a process called biological nitrogen fixation, ठीक है। जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है ये उसको नाइट्रेट की फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं बाई phenomena known as biological nitrogen fixation, ठीक है। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन जो थी वो एक मेजर की रोल प्ले करती है in the growth of plants, ठीक है। अब ये जो पेस्टिसाइड्स थे लाइक डीडीटी, पैराथियन, ये किल कर देते हैं, एक बैक्टीरिया होता है उसको बोलते हैं राइजोबियम। अब ये राइजोबियम बैक्टीरिया जो होता है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस नाइट्रोजन को फिक्स करने में, ठीक है। अब इसको ये किल कर देगा तो फिर ये प्रोसेस ही पूरा रुक जाएगा नाइट्रोजन फिक्सेशन का, ठीक है। और अगर ये प्रोसेस रुक गया तो प्लांट्स की ग्रोथ तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी आपके पास जो है वो रुक जाएगी, ठीक है। तो वो प्लांट्स ही ग्रो नहीं कर पाएंगे, तो हमारे पास जो है वो एक बहुत ही सीवियर डैमेज है प्लांट्स के लिए, ठीक है। तो यही मैंने जो है वो इसमें लिखा है। ठीक, बाकी मैंने ये पहले बात की कि पॉलिनेटिंग एजेंट को ही हम किल कर रहे हैं, पॉलिनेटिंग एजेंट को किल कर रहे हैं तो प्लांट्स की जो स्पीसीज क्या हो जा रही हैं, एक्सटिंक्ट हो जा रही हैं, वो विलुप्त हो रही हैं, ठीक है, बहुत सारी स्पीसीज, ठीक है। और Pesticide का जितना ज़्यादा आप इस्तेमाल करोगे तो उसमें साइड इफेक्ट भी आ रहे हैं, जैसे येलोइंग ऑफ स्टेम हो जाती है, लीफ फॉल हो रहा है, पहले ही हो जा रहा है, प्री, प्री मच्योर लीफ फॉल, ठीक है। पुअर रूट हेयर डेवलपमेंट हो रही है जिससे प्लांट ग्रो ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है, क्योंकि रूट से ही वो सारी न्यूट्रिएंट लेता है, ठीक है। और लास्ट में आपके पास आता है इफेक्ट ऑन एनिमल्स, ठीक है। तो एनिमल जो हैं वो भी भाई पॉइजन्स हो रहे हैं Pesticide से। कैसे जो है वो Pesticide animals तक पहुंच रहा है, आपको पता है कि जैसे ही फील्ड में हम स्प्रे कर रहे हैं, ठीक है, तो वो वाइल्ड एनिमल्स हों या चाहे कोई भी एनिमल्स हों, वो अगर उस जो है वो फील्ड में पहुंच गए जहाँ पे स्प्रे किया हुआ है Pesticide का, तो वो कंज्यूम कर रहे हैं उन्हीं क्रॉप्स को, तो वो अनएक्सीडेंटली जो है वो उन Pesticide को भी साथ जो है वो ले जा रहे हैं, ठीक है, अपने पेट में ले जा रहे हैं, तो वहाँ पे उसके बड़े साइड इफेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से वो उनको एनिमल्स को भी हार्म कर रहा है, उनका लाइफस्टाइल चेंज हो रहा है, बिहेवियरल चेंज हमें देखने को मिल रहे हैं, डाइटरी चेंज मिल रहे हैं, ठीक है, उनका डाइटरी सिस्टम ही चेंज हो रहा है, जेनेटिक चेंज मिल रहे हैं हमें एनिमल्स में, ठीक है। इसी का मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि Pesticide are responsible होते हैं for the recent decline, recent decline in the population of vultures, ठीक है, वल्चर्स होते हैं जैसे गिद्ध वगैरह, तो उनमें जो है वो बड़ा डिक्लाइन आया। अब ये बहुत कम दिखते हैं क्योंकि Pesticide ने बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले किया हुआ है, क्योंकि अल्टीमेटली जो थे वो गिद्ध वगैरह ही जो थे वो, अ, कंज्यूम करते थे लास्ट में फूड चेन को, ठीक है, जो फूड चेन में लास्ट में वो प्रेजेंट होते थे, स्क्वेंजर उनको बोलते हैं, वो जो साफ सफाई करते थे, ठीक है, Pesticide, सॉरी स्क्वेंजर जो हमारे पास जो है वो वल्चर्स होते हैं, तो अल्टीमेटली उनमें बायोमैग्निफिकेशन होती गई और उनमें जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो, अ, इलनेस आ गई, डिसीज़ जो है प्रेजेंट हो गई और वो स्पीसीज खत्म होने लग गई, ठीक है। तो ये सारे इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट थे, ठीक है। लेकिन आपको इसमें एक बात ये ध्यान रखनी है कि, अ, beside the positive effect there also lies there harmful, harmful effects, ठीक है। तो हमें ऐसे Pesticide यूज़ करने हैं जो degradable हों, जो टूट जाएं ऑटोमेटिकली एटमॉस्फेयर में, अपना काम एटमॉस्फेयर में टूट जाएं, अपना काम करें और ऑटोमेटिकली टूट जाएं, ठीक है, या क्विकली डीएक्टिव हो जाएं, डीएक्टिव हो जाएं, ठीक है, कि वो एक्टिव ना रहें, ठीक है। तो हमें ऐसे Pesticide की जो है वो डिस्कवरी करनी पड़ेगी, ऐसे Pesticide को ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थे पॉजिटिव और इसके हार्मफुल इफेक्ट। ये कहानी की तरह है, ठीक है, इसको वैसे ही करना है। इसमें मेन जो है वो हेडिंग्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जैसे हेल्थ हैजार्ड्स हो गया, इंपैक्ट ऑन environment हो गया, ठीक है, फिर हमने किया surface water contamination, ground water contamination, ठीक है, soil contamination, effect on plants and effect on animals, ठीक है।
Thank you students, ठीक है, इतना कर लें, इतने नोट्स बना लें, ठीक है, फिर नेक्स्ट लेक्चर जो है वो आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you.